आजकल किसानों के साथ दोखा दड़ी आम बात हो गई है पिर चाहे वो बैंक हो या बिजली विभाग या वेपारी हो या राजनीतिक पार्टी या फिर सरकार भी क्यों ना हो जिसमें सरकार का भी भरपूर योगदान होता है लेकिन यहां से भी किसान अपने आपको ठगा समय सूस कर रहा है आपको बता दे कि कानवन सोसाइटी से किसान जतलाल ने 50 बोरी सूपर खाद लिया जिसको घर पर वजन किया तो हर एक बोरी में माल की मातरा 5-11 किलोग्राम कम निकला जब हमने सोसाइटी परबंदक से बात की तो उन्होंने भी खाद की मातरा कम होना कबूल किया और कमपनी की गलती कहकर पल्ला जाड लिया लेकिन ऐसे में सोसाइटी परबंदक पर कई सवाल खड़े होती है कि जब कमपनी से माल की प्राप्ती होती है तो क्या परब कंपनी से मिली भगत के कारण किसानों को कम्माल सप्लाई किया जा रहा है खैट जो भी हो लेकिन ऐसे लाखों किसान हैं जो वजन की बिना खाद का उप्योग करें हैं और दोखा धड़ी का शिकार हो रहे हैं इस मामले में जब हमने धार किलेक्टर से किसानों के साथ हू रही दोखा धड़ी की बात की तो उन्होंने जाच कर दोश्य परूचित कारवाई का आश्वाशन दिया इस निकला कितने रुपय का माल ले यह करीब 15,000 उपर रखा है इस शिकायत करें बस आए वह कल सुसाइटी तो बन थी आज आज आए शिकायत के लिए इस रवी वार्थाना से निए वह पर हमको मालूम नीथ कल चलू थी यह बन आज आज आए सुमा रहे तो आज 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 आ करेंगे कानवन सुसाइटी में एक मामला आया है किसानों के साथ दोखा दर्डिया जिसमें किसानों को जो सुपर फॉस्फुट में जो कमी आई है सब्सक्राइब कानवन के इसमें कली हम लोग जांच अलिकारी को बेज कर करी इसका पूरा रिपोर्ट मंगवा कि और सब ल जारी थी और सुसाइटी वहां से कंपनी से मिला तो नहीं नोंने तोल के लिया इनको तोल के देरे सारे जो बहुत सारे चीज़ है जान चुछ जाएगी तो उस इस पेस्ट्राइड दोसित मानते हैं डिफ़ेंटिल पहले तो आ जाए क्योंकि प्रकरण डीटेल में कारवाई अच्छे सर्थ इसमें क्या है कि जिन लोगों ने किसानों ने जूज कर लिया है उनको मौज़ा फिर किसी साफ से मिलेगा अगर इसा पाया जाए सब्सक्राइब करेंगे जो कंपने अगर दोसी पाये गए तो उसके किस परकार की कारवई होगी इसमें जो भी प्रावड़ा है विवरारों के खिलाफ कारवाई करने का जाया चाहिए ब्लाक लिस्टिंग का हो या जिनके पास विज़ा इसमें उचित कारवई करेंगे डेफिनिटल्ली हम लोग करेंगे परगंदर साब जो खिसानों के साथ दो खदड़ी हो रही है आप क्या कहेंगे? खदड़ी कुली हो रही है यह सुर्व सुपर खात दम निकला है वो जो माल दिया जा रहा है उसमें 10 चे 15 किलो माल हर बोरी में घम आ रहा है इस के आप क्या कहेंगे? जो एग्रोफास क्रशी चमर्टी का जो सुपर खात है उसी में सिकायद मिली हो और इस कंपनी को उसे सिकायद कर्पूके हैं बाद में हमान डेफरमन को अभी कारता है आपके इसी कितने बोरिया बाड़ की अभीता है अभी 600 बोरी थी उसमें 300 बोरी बित्राइब तो आपके बस कभी सिकायद मिली आपको किस किसान में आपको कैसे पतर चला है अभी कभी कभी वो उसकी क्वांटिटी को चे करता है तो यह थे हमारे साथ सुसाइटी के प्रबंदक जिन्दा कहिना है कि कोई दोफादी नी हो रही है अभी कभी वो उसकी क्वांटिटी को चे करते कभी कभी नहीं करते हैं यह एक इनकी तरब से खहना है लेकिन इनोंने 300 बोरी को वित्रिप कर दिया है उन किसानों को जिन लोगों ने उसका उप्यो कर लिया है अब देखना ये होगा कि उन लोगों के साहथ jaar दीख हुई है नहीं ये तो एक मात्र एक स्काइधाई जिसकी वज़े से आज ही है बोलेकर हमारे साथ ये फेला मामला आया है देखना होगा कि इस पर क्या कार्वई होती है और क्या नहीं केमरा में दिनेश के साथ अमरूरमा समाज़ स्पेस दहा है